हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 55 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको पिछला अनुच्छेद मिल जाएगा। हम बात करते हैं अनुच्छेद 55 के बारे में। ये कहता है राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, यानी कि राष्ट्रपति का जो चुनाव होगा वो किस प्रकार से होगा और उसके गुणांक किस प्रकार से होंगे, एक व्यक्ति का कितना वोट माना जाएगा, विधायक का कितना वोट होगा या सांसद का कितना वोट होगा, इस संबंध में यहाँ पर बताया गया है। वैसे भी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि राष्ट्रपति के चुनाव में सिर्फ और सिर्फ विधायक, मतलब निर्वाचित विधायक और निर्वाचित सांसद ही भाग ले सकते हैं, इसके अलावा साधारण जनता उसमें भाग नहीं लेती है। तो एक सांसद का कितना वोट माना जाएगा या एक विधायक का यानी कि एमएलए का कितना वोट माना जाएगा, यानी कि एमपीज और एमएलए इनके कितने कितने वोट माने जाएंगे, इस संबंध में हम पढ़-, पढ़ाई कर रहे हैं आज। तो वैसे अपन ने पढ़ा है कि ये राष्ट्रपति का अभी जो चुनाव हुआ था उसमें 8 लाख वोट से वो जीते थे। अब 8 लाख वोट यदि अपन देखें तो सारे विधायक यानी कि सारे के सारे एमएलए मिला लो और सारे के सारे एमपीज मिला लो तो भी 8 लाख तो कोई होंगे ही नहीं, और यहाँ तो जीत ही 8 लाख से हो गई। तो ऐसे समय में उनके वोटों की संख्या किस प्रकार से गिनी जाती है ये, ये बताया गया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 55 में। यानी क्या लिखा हुआ है, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति। रीति क्या होगी इस संबंध में हम पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है जहां तक साध्य हो राष्ट्रपति के निर्वाचन में भिन्न-भिन्न राज्यों के प्रतिनिधित्व के मा-, मापमान के में एकरूपता होगी। यानी कि अलग-अलग जो राज्य हैं, अलग-अलग राज्यों की जो वोटिंग है, अलग-अलग राज्यों के जो एमएलएज हैं, एमपीज हैं, उनके वोट किस प्रकार से गिने जाएंगे, उनको ये कह दिया गया कि वो भिन्न-भिन्न तरीके से उनमें एकरूपता होगी। यानी कि उनका फॉर्मूला जो लगाया जाएगा वो एक ही फॉर्मूला होगा, लेकिन जनसंख्या के आधार पर उनका वोट माना जाएगा। यहाँ इसमें फॉर्मूला बता दिया गया है, पॉइंट नंबर 2 में बताया, क्या बताया कि राज्य में आपस में एक रूपता तथा समस्त राज्यों और संघों में समतुल्यता प्राप्त कराने के लिए संसद और प्रत्येक राज्य की विधानसभा का प्रत्येक निर्वाचित सदस्य ऐसे निर्वाचित, ऐसे निर्वाचन में जितने मत देने का अधिकार है उनकी संख्या निम्नलिखित रीति से अवधारित की जाएगी। यानी कि सिंपल लैंग्वेज में समझें तो जो अभी मैंने बताया कि विधायक हैं, एमएलएज हैं, एमपीज हैं, उनकी संख्या किस प्रकार से गिनी जाएगी, वहां ये निम्नलिखित तरीके से यहाँ पर बताया गया है। किस प्रकार से, का खा गा, इस तरह से देखो, देखते हैं पहले का पॉइंट क्या लिखा हुआ है।
इसमें लिखा हुआ है किसी राज्य की विधानसभा के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के उतने मत होंगे। कितने मत होंगे? अब यहाँ पे फॉर्मूला बता रहे हैं। क्या बताया? जितने की 1000 से गुणित उस भागफल में जो राज्य की जनसंख्या को उस विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या से भाग में आए। तो आप देख लेना, मैं आपको यहां पर एक फॉर्मूला बता देता हूं। यहां पर फॉर्मूला देखो आप, तो आपको समझ में आ जाएगा। यहां पर मैंने समझाने की कोशिश की है आ, कि इसमें किस प्रकार से कितने अंकों कितने अंक होंगे, क्या होंगे, इस संबंध में आप यहाँ पर देख लें। यहाँ पर फॉर्मूला मैंने लिख दिया है। इसके अलावा मैं पॉइंट नंबर ख दिया हुआ है क्या कि यदि 1000 से गुणित लेने के बाद शेष 500 से कम नहीं है तो उपखंड का में निर्दिष्ट प्रत्येक सदस्य के मतों की संख्या में एक और जोड़ दिया जाएगा। यहाँ पर यहाँ ये लिख दिया गया कि अब जो ये फॉर्मूला आप देख रहे हो, इस फॉर्मूले के अनुसार यदि कोई दशमलव के अंकों से 5 से अधिक हो जाता है, दशमलव के बाद जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 तक ही दशमलव आ सकते हैं, तो दशमलव के अंकों के बाद यदि 5 से अधिक संख्या आ रही है तब ऐसे समय में उसमें एक और जोड़ दिया जाएगा, दशमलव खत्म कर दिया जाएगा। लेकिन यदि 5 से संख्या कम आ रही है तो फिर एक जोड़ा नहीं जाएगा, संख्या और दशमलव के बाद की संख्या को हटा दिया जाएगा। यहां पर यही लिख दिया गया है, तो पॉइंट नंबर खा में ये समझा दिया गया। ये तो बात आ गई विधानसभा के सदस्यों की कि विधानसभा के सदस्यों का किस प्रकार से फॉर्मूला लगाया जाएगा, इस प्रकार से। अब हम बात कर रहे हैं किसकी, यदि संसद की बात करें, ये तो हो गई विधानसभा के सदस्यों की जो राज्य की विधानसभा के सदस्य हैं उनकी। लेकिन जो सांसद हैं, अभी हमने एमएलए के बारे में समझा, अब हम सांसद के बारे में यानी कि हम एमपीज के बारे में समझते हैं। जो एमपी होते हैं उनके वोटों की संख्या किस प्रकार से अवधारित की जाएगी। तो इसमें ग पॉइंट दिया है, संसद के प्रत्येक सदन के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के, संसद के कितने सदन होते हैं भैया? संसद के दो सदन होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है लोकसभा और एक होता है राज्यसभा। यानी कि लोकसभा के टोटल मेंबर को गिन लो, 545 होते हैं। 545 में दो एंग्लो इंडियन होते हैं जिनको हम नहीं गिनेंगे। क्यों? क्योंकि इनको वोट देने का पावर नहीं है। क्यों नहीं है पावर? क्यों? क्योंकि ये निर्वाचित सदस्य नहीं है, इसलिए इनको पावर नहीं है। अब राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा के जितने भी मेंबर हैं, अच्छा राज्यसभा में भी 12 ऐसे मेंबर होते हैं जिनको जो है जो, जो निर्वाचित नहीं होते हैं, जिनको मनोनीत किया जाता है। तो ऐसे 12 मेंबर को हटा दिया जाएगा, उनके उनको जो है वोट देने का अधिकार नहीं होगा क्योंकि वो निर्वाचित नहीं है। तो राज्यसभा के समस्त सदस्य और लोकसभा के सारे सदस्य मिला लो, मिलाने के बाद उनको जोड़ लो, जोड़ने के बाद उनके प्रत्येक राज्य के, उनके जो प्रत्येक राज्य में जिन उनका जो प्रतिनिधित्व है उसके अनुसार पढ़, पढ़ते हैं। इसमें क्या लिखा हुआ है, संसद के प्रत्येक सदन के प्रत्येक निर्वाचित सदस्यों के मतों की संख्या वह होगी, कितनी होगी, जो उपखंड क और ख के अधीन राज्यों के विधानसभाओं के सदस्यों के लिए नियत कुल संख्या। कुल संख्या के बारे में बता दिया गया है कि कुल संख्या जितनी भी उनकी होगी। यहां पर भी यही बताया गया कि राज्य, राज्य की संख्या के बारे में बताया। मान लो कि हमारे एमपीज का कोई, मतलब हमारे मध्य प्रदेश का कोई एमपी है, कोई सांसद है, अब वो सांसद जो है मध्य प्रदेश की संख्या के अनुसार उसका आकलन होगा। उत्तर प्रदेश का कोई सांसद है, उत्तर प्रदेश का कोई एमपी है, तो उसके लिए उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के आधार पर उसका आकलन किया जाएगा। टोटल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को देखा जाएगा, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों की संख्या को जोड़ लिया जाएगा, उसमें भाग लिया, भाग लगा दिया जाएगा। मान लो उत्तर प्रदेश की जितनी जनसंख्या हो तो उत्तर प्रदेश का कोई सांसद है तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का भाग लगाएंगे, मध्य प्रदेश की जनसंख्या है तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या का भाग लगाएंगे और उसमें एक हजार का गुणा भी करेंगे। यहां पर देख लो एमपी का जो फॉर्मूला है कि सांसदों के लिए क्या फॉर्मूला अपनाया जाएगा, यहां पे मिल जाएगा आपको, यहां से देखो आप। इसके अलावा में क्या इसमें लिख दिया गया कि मतों की संख्या को संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या से भाग देने पर जो आए, जिसमें आधे से अधिक भिन्न को एक गिना जाएगा। वही आधे से अधिक भिन्न मतलब पांच से ज्यादा पॉइंट, मतलब दशमलव के बाद यानी पॉइंट के बाद पांच से ज्यादा हो गया तो उसको उधर लेकर के एक गिन दिया जाएगा, और यदि पांच से कम रह गया तो फिर उसको हटा दिया जाएगा, उसको कुछ भी मतलब गिना ही नहीं जाएगा उसको। यदि वो कब, कब नहीं गिना जाएगा, जब वो संख्या पांच से अधिक नहीं होगी तो नहीं गिना जाएगा, पांच से अधिक होगी तो उसको एक गिन के इधर ले लेंगे, दशमलव को हटा देंगे। तो यही है कि आधे से अधिक भिन्न को एक गिना जाएगा और अन्य भिन्नों की अपेक्षा की जाएगी। जो अन्य भिन्नों की अपेक्षा की जाएगी मतलब कि ये फिर ऐसा देखा जाएगा कि पॉइंट में भी कौन कितने संख्या के अनुसार आ रहा है, इस प्रकार से। पॉइंट नंबर तीन दे दिया कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होगा वो आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होगा और ऐसे निर्वाचन में मतदान गुप्त होगा। एकल संक्रमणीय और आनुपातिक प्रतिनिधि पद्धति क्या होती है भैया? यहाँ ये तो लिखा है कि गुप्त मतदान होगा, तो ये तो समझ में आ गया कि गुप्त मतदान होगा, यानी कि किसी को बताना बताया नहीं जाएगा और जो है गुप्त तरीके से मतदान कर दिया जाएगा, ये तो समझ में आ गया होगा आपको। लेकिन अनुपातिक प्रतिनिधित्व क्या होता है भैया? अनुपातिक प्रतिनिधित्व होता है वरीयता क्रम।
और हम लोग कैसे वोट डालते हैं? हम लोगों को तो, तो क्या है कि यदि 10 लोग खड़े हैं तो 10 में से एक व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार है। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में कैसे वोट डलता है? राष्ट्रपति के चुनाव में यदि 10 लोग खड़े हुए हैं ना, तो किसी एक व्यक्ति को वोट नहीं डाला जाता है। क्या किया जाता है उसमें? ये किया जाता है कि वरीयता क्रम लिख लिया जाता है कि भैया पहले नंबर पे हम इस वाले व्यक्ति को पसंद करते हैं, दूसरे नंबर पे हम इस वाले व्यक्ति को पसंद करते हैं, तीसरे नंबर पे हमारा ये व्यक्ति होगा, ये प्रधान, ये ये यदि राष्ट्रपति ना बने तो इसके फिर ये वाला बनना चाहिए, ये वाला भी ना बन सके तो फिर ये वाला बनना चाहिए। यानी कि हम उसको वरीयता क्रम में वोट देते हैं। यानी कि जितने भी एमपीज और जितने भी एमएलएज होते हैं जो निर्वाचित होते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो यदि राष्ट्रपति को वोट देने गए हैं तो किसी एक व्यक्ति को वोट देके वापस नहीं आएंगे, उसका एक वरीयता क्रम बना देंगे वो, यानी कि सरल क्रमांक से बता देंगे कि भैया पहले नंबर पर मुझे ये पसंद है, ये ना बन सके तो ये बने, ये ना बन सके तो ये बने, ये ना बन सके तो ये बने, इस प्रकार से एक वरीयता क्रम लगा दिया जाता है। इसको कहते हैं अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति। तो और गुप्त मतदान होगा ये तो हमने पढ़ ही लिया है। तो राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार से होगा ये हमने समझा। स्पष्टीकरण देख लेते हैं एक दो। इस अनुच्छेद में जनसंख्या पद से ऐसे अंतिम पूर्ववर्ती जनगणना में अभिनिश्चित की गई जनसंख्या अभिप्रेत है जिसके सुसंगत आंकड़े प्रकाशित हो गए हैं, यानी कि जो कि प्रकाशित हो गए हैं, जिनकी जनगणना की जा चुकी है, वो जनगणना मानी जाएगी। अब ये नहीं कह सकते कि आज की कितनी जनगणना है, उसका उससे कोई मतलब नहीं भैया, यहाँ तो डेली जनसंख्या बढ़ रही है, ये नहीं गिना जाएगा। तो फिर कौन सी वाली जनसंख्या से अभिप्रेत लगाया जाएगा? भैया जो जनसंख्या प्रकाशित हो चुकी है उस जनसंख्या से आकलन किया जाएगा, ना कि उस जनसंख्या से जो आज की जनसंख्या है। ऐसे तो डेली बढ़ रही जनसंख्या, उसके लिए क्या डेली कोई ना 18 साल से ऊपर के प्रत्येक व्यक्ति होते ही जा रहे हैं, इस प्रकार से तो जनसंख्या को थोड़ी ऐसे गिना जा सकता है। भैया जनसंख्या का भाग लगाएंगे तो लगा ही नहीं पाएंगे फिर तो अपन, क्यों? क्योंकि डेली जनसंख्या बढ़ रही है, डेली कोई व्यक्ति 18 साल से ऊपर का हो रहा है, तो ऐसे थोड़ी अपन लगा पाएंगे। तो जनसंख्या कौन सी वाली ली जाएगी? जो प्रकाशित हो चुकी है वो जनसंख्या यहां पर ली जाएगी। परंतु इस स्पष्टीकरण में अंतिम पूर्ववर्ती जनगणना के प्रति जिसके सुसंगत आंकड़े प्रकाशित हो गए हैं, निर्देश का जब तक 2026 के पश्चात की गई पहली जनगणना के सुसंगत आंकड़े प्रकाशित नहीं हो जाते हैं, यह अर्थ लगाया जाएगा कि वह 1971 की जनगणना के प्रति निर्देश हैं। यानी कि अभी तक जो जनसंख्या चल रही है आंकड़ों में, काय में, कौन से वाले आंकड़ों में? वोट देने के मामले में। किसको वोट देने के मामले में? राष्ट्रपति को वोट देने के मामले में। राष्ट्रपति को वोट देने के मामले में जनसंख्या का जो आंकड़ा लगाया जाता है, जो सूत्र में लिखा जाता है, वो 1971 की जनगणना के अनुसार लगाया जाता है। और अब कब लगाया जाएगा? अब 2026 में जो जनगणना होगी उसके आंकड़े जो प्रकाशित होंगे, बाद में फिर ये वाली चलती रहेगी। कब तक चलती रहेगी? जब तक कि फिर अगला डिसाइड नहीं हो जाता। अभी 1971 की चल रही है, 2026 के बाद से 2026 की चलने लगेगी। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 55 के बारे में। यदि आप अनुच्छेद 56 का अध्ययन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको अनुच्छेद 56 मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।